नमस्कार दोस्तों, हेल्पफुल चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है कि कुंडली में कहीं कुछ ऐसे भाव होते हैं जहाँ पे अगर कोई ये ऐसे ये वाले ग्रह बैठ जाएँ तो आपको अचानक धन लाभ की स्थिति बना देते हैं, आपकी लाइफ में धन अचानक से मिल जाता है। तो ये हमारा टॉपिक है आज का कि कुंडली में कुछ भाग में एक कोई ग्रह ऐसे वाले ग्रह बैठे हों तो अचानक धन लाभ की स्थिति हो जाती है। तो दोस्तों, हम अपनी वीडियो में शुरुआत करने से पहले आप सबसे पहले ये बताते हैं कि अगर दोस्तों किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल के नीचे एक रेड बटन होगी, उसके उसको सब्सक्राइब कर दीजिए। देन उसके बगल में एक रिंग बेल है, उसको प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी नई वीडियो अपलोड हो तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन के रूप में मिल जाए। दोस्तों, अब हम ये बताते हैं कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे मेल कर दीजिए Nitin five four nine at the rate Gmail dot com पर। दोस्तों, मेरी आप पुरानी जितनी भी वीडियो में देखते हैं उसमें मैंने फ्री कॉस्ट ऑफ क्वेश्चन किया था, लेकिन मैंने सारी फ्री सर्विस बंद कर दी है। प्लीज़ थोड़ी सी फ़ीस पड़ेगी, बहुत ही कम मिनिमम अमाउंट फ़ीस है, लेकिन फ़ीस है। और प्लीज़ दोस्तों, ऐसा काम मत करिए कि फ्री के चक्कर में आप लोग फ्री पूछना चाहते हो। अगर आप लोग मेहनत करते हो तो किसी को भी उसका मेहनत का फल पैसा देना पड़ना ज़रूरी सीखिए आप लोग। ये बहुत गलत चीज़ें हैं कि आप लोग फ्री फ्री के चक्कर में, फ्री में आप लोगों को भी कोई अच्छी सुविधा नहीं मिलेगी। अगर आपको फ्री में करना है तो आप फ्री में सब्जी खरीदा करिए, फ्री में चावल खरीदा करिए, सब कुछ फ्री में खरीदा करिए, तो उसमें उससे फ़ायदा है जिससे आप लोगों को फ़ायदा। आप किसी की अचानक अगर कोई जीविका चलाने की कोशिश करे तो आप लोग तो उसको मतलब फ्री में ही कर दें। मेहनत करने पड़ते हैं, हर क्वेश्चन फ्री में आपको कैसे बता दें। तो दोस्तों, ये रहा मेरा टॉपिक कि कुंडली में किस भाग में कौन से ग्रह अचानक बैठे हों तो आपको धन लाभ की स्थिति होती है। यहाँ पे एक सपोज तुला लग्न की एक कुंडली है जहाँ पे तुला लग्न में फर्स्ट हाउस खाली है, सेकंड हाउस में मंगल है और सिक्स्थ हाउस में शनि है और एट्थ हाउस में राहु है और एलेवेंथ हाउस में सिंह है। तो दोस्तों, अगर आप कहें सिक्स्थ, एट्थ और यहाँ पे एलेवन हाउस और यहाँ पे सेकंड हाउस, इनमें कुछ कभी इस तरह का कॉम्बिनेशन हो, यानी कि जैसे जैसे यहाँ तुला लग्न की कुंडली है, यहाँ पे धनेश जो हो गया वो वृश्चिक हो जाएगा, वृश्चिक राशि हो जाती है, तो वृश्चिक राशि का मंगल है, मंगल ही अपनी राशि में सोए राशि में बैठा है, तो यहाँ उच्च का हो गया मंगल। और यहाँ पे शनि बैठा है, ये हो जाएगा मीन राशि में, और यहाँ पे राहु है वृषभ राशि का। तो भले मंगल और राहु की युक्ति हो गई, अंगारक योग हो जाएगा, लेकिन दोनों अगर उच्च राशि में है तो ये अचानक धन लाभ की स्थिति कराएँगे आप तो आपकी कुंडली में। अगर शनि सिक्स्थ हाउस में बैठता है तो ये यकीन मान लीजिए आपके आने वाले समय में या फिर कहीं पे भी शनि की जब ढैया अंतर्दशा या प्रत्यांतर या वो लगता है टाइम, तो आपको आराम से धन लाभ की स्थिति जरूर कराएगा। और अगर सिंह राशि का सूर्य एलेवेंथ हाउस में बैठा हो तो ये आपको सरकार से धन लाभ की प्राप्ति कराएगा और आपको अचानक धन लाभ की कराएगा। अगर मंगल और राहु का कॉम्बिनेशन अंगारक योग हो जाता है, जी हाँ दोस्तों, ये अंगारक योग बनता है, लेकिन आप घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये कभी कभी आपको धन की भी स्थिति बहुत देगा, लेकिन जब दोनों धनेश का स्थिति वाले में बैठे हों। तो दोस्तों इस तरह ये रहा मेरी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हेल्पफुल चैनल को देखने के धन्यवाद दोस्तों। और कोई भी समस्या हो तो मुझे मेल करिए Nitin five four nine at the rate Gmail dot com पर। दोस्तों थोड़ी सी फीस पड़ेगी। धन्यवाद दोस्तों।